नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं IASE के बारे में। I A S E I A S E जिसको हम बोलते हैं Institute of Advance Studies in Education, Institute of Advance Studies in Education इसका पूरा नाम है। ठीक है, IASE से संबंधित कुछ विशेष बातें करेंगे अपन। इंग्लिश में अगर हम इसके नाम की बात करें कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, इंग्लिश में इसकी फुल फॉर्म जैसा कि मैंने आपको बता दिया, इसकी फुल फॉर्म क्या है, advance institute of advance studied in education. तो फुल फॉर्म लिख ही लेते हैं अपने, institute, institute of advanced of advanced studies in studies in education education ये है दोस्तों इसका फुल फॉर्म IASE का। अगर हम हिंदी में इसके फुल फॉर्म की बात करें तो ये उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान कहलाता है। हिंदी में इसको हम क्या बोलेंगे, उच्च अध्ययन, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान, ये इसका अर्थ है, हिंदी अर्थ। IASE का फुल फॉर्म पूछा जाए तो Institute of Advanced Studies in Education है, और वैसे इसको हिंदी में बोलते हैं उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान। उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान इसका हिंदी का नाम है। दोस्तों अगर हम इस IAS के थोड़े से इतिहास के बारे में जाएं तो हम ये कहते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार लाने पर विशेष बल दिया गया था, जिसके फलस्वरूप ऐसी एक संस्था की ज़रूरत थी जो इस चीज़ को पूरा करे, इस चीज़ की पूर्ति करे। तो उसी फलस्वरूप IASE का जो है निर्माण हुआ था, इसका गठन हुआ था। तो इसके लिए हमें यहाँ पर अगर नोट्स बनाने के पर्पज़ से कुछ लिखना है तो अपन थोड़े से इस हिसाब से लिखेंगे। सबसे पहली बात करें तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति, कौन सी राष्ट्रीय शिक्षा नीति? अभी तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बनी है, लेकिन हम पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति की बात कर रहे हैं जो 1986 की थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, 1986 में क्या था? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में शिक्षक शिक्षा, शिक्षक शिक्षा, शिक्षक शिक्षा व प्रशिक्षण में, व प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार लाने के लिए, गुणात्मक सुधार, गुणात्मक सुधार लाने पर बल दिया गया था, बल दिया गया था। दोस्तों वैसे भी सीधा भी आपको समझा सकते थे, लेकिन आपके नोट्स प्रिपेयर हो जाएं इससे। फर्स्ट ग्रेड में आपको पता है ये टॉपिक है IASE, तो आपके नोट्स अच्छे से बन जाएं उस पर्पज़ से मैं आपको एक एक लाइन यहाँ पर लिखाऊंगा, जिसको आप बाद में वीडियो को आराम से देखकर और नोट्स बनाने हैं। ठीक है, यहाँ से देखकर आप अपने भी नोट्स बनाएंगे, सिर्फ इस वीडियो पे डिपेंड नहीं रहना आपको। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार लाने पर बल दिया गया था और इसी के संबंध में फिर IASE का निर्माण हुआ। तो IASE शिक्षक प्रशिक्षण की एक सर्वोच्च संस्था है। शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण में सुधार लाने के लिए बल दिया गया था। तो इसी शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण से संबंधित IASE, IASE जो है वो क्या है, ये शिक्षक प्रशिक्षण की सर्वोच्च संस्था है। क्या है अगर ये पूछा जाए तो हम कहेंगे ये शिक्षक प्रशिक्षण की सर्वोच्च संस्था है। शिक्षक प्रशिक्षण की सर्वोच्च संस्था, सर्वोच्च संस्था। अगर अपन से कोई ये पूछे कि भाई आईएएस की फुल फॉर्म क्या है, तो हम कहते हैं institute of advanced studies in education, या हिंदी में हम बात करें तो उच्च शिक्षा संस्थान इसका अर्थ है। और यहाँ पर हमने 1986 की शिक्षा नीति की बात करें तो शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार लाने पर बल दिया गया था। इसी के फलस्वरूप IASE का निर्माण हुआ था। और IASE क्या है, शिक्षक प्रशिक्षण की एक सर्वोच्च संस्था है, शिक्षक प्रशिक्षण की एक सर्वोच्च संस्थान है। यानी कि यहाँ पर टीचर्स ट्रेनिंग की एक सर्वोच्च संस्थान कह सकते हैं। अगर आप हिंदी का ये वर्ड नहीं समझ पा रहे हैं शिक्षक प्रशिक्षण, तो टीचर ट्रेनिंग का ये जो है एक सबसे ऊपरी सुप्रीम एक जो है इंस्टीट्यूट है वो है IASE। अब ये जो IASE है इसके दो पार्ट हैं, एक तो प्राथमिक स्तर है, एक प्राथमिक स्तर और एक हम बात करें माध्यमिक स्तर की। प्राथमिक स्तर और माध्यमिक स्तर, दो सत्रों की यहाँ पर अपन बात करेंगे। प्राथमिक स्तर ये भी लिख लेते हैं, प्राथमिक स्तर और माध्यमिक स्तर। प्राथमिक स्तर जो है इसके अंदर डाइट, DIET, ठीक है, ये डाइट का गठन हुआ है। और माध्यमिक स्तर में क्या क्या है आईएएस के संबंध में, IASE के पास क्या है, माध्यमिक स्तर में हमने गठन किया है IASE का, और इसके अलावा CTE का, और इसके अलावा यहाँ पर हमने टीटीसी का। तो हमारे ये दो जो हैं हमारे सिलेबस में नहीं है, हमारे सिलेबस में है IASE और हमारे सिलेबस में है फर्स्ट ग्रेड में डाइट। ये दो चीज़ें हैं। तो शुरुआत से एक बार थोड़ा सा रिवीजन मारें अपन कि IASE का फुल फॉर्म क्या है। Institute of advance studies in education, उच्च शिक्षा, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधार लाने पर बल दिया गया था। इसी के फलस्वरूप हमने IASE का निर्माण किया। IASE जो है वो शिक्षक प्रशिक्षण की एक सर्वोच्च संस्था है। दो स्तर हैं इसके, प्राथमिक स्तर और माध्यमिक स्तर। प्राथमिक स्तर की बात करें तो डाइट है और जो माध्यमिक स्तर है उसमें IASE और CTE और TCE है। अगर हम आगे बात करें, यहाँ पर थोड़ा सा अलग हटके बात करें, महत्वपूर्ण कोई बात करें तो कि भारत में अगर ये पूछा जाए कि भारत में भारत में कुल कितने IASE हैं, भारत में कुल कितने IASE हैं, तो यहाँ पर आपको इस बात का भी आंसर मिल जाएगा कि भारत में कुल कितने IASE हैं। तो दोस्तों भारत में कुल 29 IASE हैं। और अगर हम सिर्फ राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में IASE फ़िलहाल हैं दो, टोटल थे चार, बीकानेर, अजमेर और एक चूरू के सरदार शहर, एक उदयपुर में। लेकिन चूरू के जो सरदार शहर वाला IASE था वो सेंटर बंद है और वो संस्था बंद है, और उदयपुर वाला भी बंद कर दिया गया है। फिलहाल दो ही हैं, एक तो बीकानेर में और एक अजमेर में। बीकानेर एंड अजमेर। राजस्थान में दो IASE हैं, एक तो बीकानेर में है, एक अजमेर में है। और भारत में कुल कितने हैं? भारत में कुल IASE 29 है और राजस्थान में दो हैं। तो ये आपको बातें याद रखनी है, ठीक है। यहाँ से फिर थोड़े से हम आगे बढ़ते हैं कि ये जो बीकानेर वाला संस्थान है, अब अपन इन दोनों को डिटेल से पढ़ेंगे। बीकानेर वाले संस्थान का क्या काम है और अजमेर वाले IASE का क्या काम है, इन दोनों IASE का काम क्या है, ये अपन इस आ, क्लास में थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स बात करें अगर हम यहाँ पर कि इस IAS का काम क्या है, तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो अपने को एक हेडिंग डालनी पड़ेगी। और अब हमारी हेडिंग क्या है, अब हमारी हेडिंग है कि ये जो IASE है, IASE, कौन सा IASE, Bikaner वाला IASE Bikaner वाला जो है, इसका काम क्या है, इसका काम क्या है? तो इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल भी देख लेते हैं। IASE Bikaner के संबंध में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जानकारी की बात करें तो पहला है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए IASE Bikaner की स्थापना कब हुई थी। दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 1940 में, ठीक है। शिक्षक और प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की मान्यता दी जाती थी पहले इसमें। शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की मान्यता, सिर्फ प्रमाण पत्र की मान्यता देता था बस ये। इसका काम क्या था? 1940 में इसकी स्थापना हुई थी। ये शिक्षक प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की मान्यता थी इसके पास। और फिर 1956 में, 1956 में ये जो है ना बीएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता देने लगा। किसकी मान्यता देने लगा? बीएड स्तर, बीएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता इसके द्वारा दी जाने लगी। और उसके बाद दोस्तों 1970 की बात करें, 1970, 1970 में ये एमएड स्तर तक की, एमएड स्तर तक के शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता देने लगा, ठीक है। और फिर ये जो इस जो वर्तमान स्वरूप है IASE का, ये कब हुआ? तो इसमें हम बात करें कि सितंबर, सितंबर 1988, सितंबर 1988 में इस संस्था को, इस संस्था को IASE के रूप में मान्यता दी गई थी। IASE के रूप में मान्यता दी गई। इससे पहले ये IASE नहीं था। सितंबर 1988 में ये संस्थान को IASE के रूप में मान्यता दी गई। इसके पहले, अगर हम इसके पहले ही बात करें तो 1940 में सिर्फ ये शिक्षक प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की मान्यता देने वाला एक संस्थान था और 1956 में ये बीएड स्तर तक के शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता देने वाला संस्थान था और 1970 में ये एमएड एमएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता देने वाला एक संस्थान था। लेकिन सितंबर 1988 में इसको IAS के रूप में मान्यता दी गई। और जब इसको IASE की मान्यता दी गई तो फिर इसका क्षेत्र क्या रहा, कौन-कौन से जिले इसका क्षेत्र रहा और राजस्थान के किस किस भाग की बात करें कि इसके क्षेत्र रहे और फिर इसका आदर्श वाक्य क्या है। अगर हम दोस्तों IAS Bikaner की बात करें, IASE Bikaner की बात करें तो इसका एक आदर्श वाक्य भी है। आदर्श वाक्य, इसका आदर्श वाक्य क्या है? या विधाया विमुख रहे। क्या? या विधाया, या विधाया विमुख रहे, विमुख रहे, ये इसका जो है आदर्श वाक्य है IASE Bikaner का। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से संभाग आते हैं, या हम यहाँ बात करें कि इसका कार्य क्षेत्र क्या है, इस IAS Bikaner का कार्य क्षेत्र क्या है, तो दोस्तों इसके अंदर एक तो बीकानेर संभाग आता है। बीकानेर संभाग, बीकानेर संभाग का मतलब बीकानेर में जितने भी जिले आते हैं, बीकानेर संभाग के जितने भी जिले हैं वो सब। और इसके अलावा इसके अंदर आते हैं जयपुर संभाग, जयपुर संभाग पूरा, जयपुर संभाग में जितने भी जिले आते हैं वो सब। इसके अलावा नागौर, इसके अलावा जोधपुर संभाग, जोधपुर संभाग में जितने भी जिले आते हैं वो भी इसी के अंतर्गत, इसके कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो इसका अगर हम IAS Bikaner की बात करें तो यहाँ से शुरुआत हुई थी 1940 से, और जो वर्तमान स्वरूप है इसका वो है सितंबर 1988 में इस संस्था को जब IASE माना गया था। और इसका आदर्श वाक्य क्या है? या विधाया विमुख रहे। और इसका कार्य क्षेत्र बीकानेर संभाग है, जयपुर संभाग है, नागौर है, जोधपुर संभाग है। इसमें जितने भी जिले आते हैं वो सब इसके अंतर्गत आते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों अपन बात करते हैं कि ये जो बीकानेर वाला IASE है, IASE Bikaner, IASE Bikaner जो है ये काम क्या करता है, इसका काम क्या है दोस्तों? ये प्रशिक्षण देता है। ये क्या देता है? प्रशिक्षण। और किसको प्रशिक्षण देता है यहाँ पर अपन बात करेंगे। इसका काम है प्रशिक्षण देना। अब ये प्रशिक्षण देता किसको है इसको भी अपन देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर प्रशिक्षण की बात हुई है तो नंबर एक, नंबर एक ये प्रशिक्षण देता है किसको? वरिष्ठ अध्यापकों का प्रशिक्षण करता है। सेकंड ग्रेड जो टीचर होते हैं उनका, वरिष्ठ अध्यापकों, वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण देने का ये काम करता है, प्रशिक्षण देना। लेकिन ये, ये जो वरिष्ठ अध्यापक हैं वो कौन से हैं? सिर्फ बीकानेर जिले के, बीकानेर जिला, बीकानेर जिले के जो वरिष्ठ अध्यापक हैं सिर्फ उन्हीं को ये प्रशिक्षण दिया जाता है। सेकंड ग्रेड के जो टीचर होते हैं IASE Bikaner के द्वारा प्रशिक्षण दिया जाता है। किसको प्रशिक्षण दिया जाता है? सिर्फ बीकानेर जिले के वरिष्ठ अध्यापकों को। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो ये व्याख्याता को, व्याख्याता यानी कि स्कूल लेक्चरर जिसकी तैयारी आप कर रहे हैं, व्याख्याता या फिर प्रधानाध्यापक प्रधानाध्यापक या फिर प्रधानाध्यापक कौन से? माध्यमिक शिक्षा के, माध्यमिक शिक्षा के जो प्रधानाध्यापक हैं वो, और प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य को प्रशिक्षण दिया जाता है। इसके द्वारा, इस संस्थान के द्वारा इनको भी प्रशिक्षण दिया जाता है। और यह प्रशिक्षण सिर्फ सेवाकालीन शिक्षकों के लिए होता है। ये जो सेकंड ग्रेड व्याख्याता प्रधानाचार्य जो ना, ये सिर्फ सेवाकालीन सेवाकालीन शिक्षकों के लिए। ये प्रशिक्षण किसके लिए होता है? सेवाकालीन शिक्षकों के लिए इसके द्वारा दिया जाता है। और उसके बाद इस ये संचालित किसके द्वारा होता है? अगर ये बात की जाए तो यह निदेशालय किसके द्वारा संचालित होता है? निदेशालय निदेशालय माध्यमिक शिक्षा माध्यमिक शिक्षा बीकानेर, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के कार्यक्रम के अनुसार, कार्यक्रम के अनुसार निदेशालय बीकानेर, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के अनुसार यह जो है आईएएस संचालित होता है, संचालित होता है। कौन? IASE बीकानेर। निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के कार्यक्रम के अनुसार ये संचालित होता है। और इसका एक पांचवा पॉइंट देखें तो यह कोटा, कोटा यूनिवर्सिटी बोलते हैं, जिसे कोटा ओपन विश्वविद्यालय बोलते हैं, या वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी के बीएड और एमएड का भी केंद्र है। ठीक है, कोटा ओपन यूनिवर्सिटी बोलते हैं इसको, Kota open university, Kota open university बोल दो, चाहे इसको बोल दो वर्धमान, वर्धमान महावीर, महावीर खुला विश्वविद्यालय, खुला विश्वविद्यालय, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा का जो है ना, ये बीएड और एमएड, एमएड का अध्ययन केंद्र भी है। बीएड और एमएड, बीएड और एमएड का अध्ययन केंद्र भी ये IASE बीकानेर है। दोस्तों ये वाली बात। अब देखो यहाँ पर हमने पाँच पॉइंट देखे हैं कि ये वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण देता है, लेकिन ये वरिष्ठ अध्यापक सिर्फ बीकानेर जिले के होते हैं। व्याख्याता, प्रधानाध्यापक माध्यमिक शिक्षा और प्रधानाचार्य को प्रशिक्षण देता है। सेवाकालीन शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण देता है। निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के कार्यक्रम के अनुसार संचालित होता है और कोटा ओपन यूनिवर्सिटी या जिसको अपन वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय भी कहते हैं, इसके बीएड और एमएड का अध्ययन केंद्र भी है। ये तो बात हुई बीकानेर की, लेकिन राजस्थान में तो दो हैं IASE। कितने हैं IASE? दो हैं, एक तो बीकानेर है, एक अजमेर है। तो यहाँ पर हमने बात की है वो बीकानेर की। आइए अब आगे बात करते हैं अजमेर की।
अब बात करते हैं अपने अजमेर वाले IASE संस्थान की। तो यहाँ पर अब बात करो IASE, IASE Ajmer. IASE Ajmer जो है इसका कार्य क्षेत्र क्या रहेगा या क्या है और इसके काम क्या है, इसकी बात अपन यहाँ पर अब करते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ से दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं IASE Ajmer संस्थान के कार्य और इसकी स्थापना के बारे में। तो हम इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1941 में। जैसे बीकानेर वाले संस्थान की स्थापना तो हुई थी 1940 में और इसकी स्थापना हुई थी 1941 में। और इसका कार्य क्या था? सबसे पहले जब इसकी स्थापना हुई थी तो इसका कार्य क्या था और ये IASE था या कुछ और था? इसका कार्य था शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय के रूप में। क्या काम था? शिक्षक, शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय, शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय, शिक्षक प्रशिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय के रूप में, के रूप में शिक्षक प्रमाण पत्र, शिक्षक प्रमाण पत्र, शिक्षक प्रमाण पत्र परीक्षा की मान्यता देना, परीक्षा की मान्यता, मान्यता देना, ये इसका काम था। शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय के रूप में शिक्षक प्रमाण पत्र परीक्षा की मान्यता देना इसका काम था। और फिर उन्नीस सौ सत्तावन में क्या हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में बीएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण के रूप में ये मान्यता देने लगा। बीएड स्तर, बीएड स्तर तक के शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान के रूप में ये काम करने लगा, संस्थान के रूप में। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना तो कब हुई? 1941 में। अब जब स्टार्टिंग में इसकी स्थापना हुई थी तो ये शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय के रूप में शिक्षक प्रमाण पत्र परीक्षा की मान्यता देने का काम था इसका। और फिर उन्नीस सौ सत्तावन में क्या हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में बीएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान के रूप में ये मान्यता देने लगा। और फिर 1988 में क्या हुआ? 1988 में, 1988 में एमएड स्तर, कौन सा स्तर? एमएड स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण की मान्यता के रूप में। और दोस्तों उन्नीस सौ नवासी में, 89 में, उन्नीस सौ में इसे IAS की मान्यता मिली। मतलब IASE जो वर्तमान स्वरूप है ना इसका, वो उन्नीस सौ नवासी में मिला, 1989 में। और इसका जो कार्य क्षेत्र है, इसका कार्य क्षेत्र कौन सा है, इसका कार्य क्षेत्र क्या है, इसका कार्य क्षेत्र है सत्रह जिले। अब तो ये जिले नए जिलों की संख्या के अनुसार बढ़ गए। और IASE का आदर्श वाक्य क्या है, ये जो अजमेर वाला है इसका आदर्श वाक्य यहाँ ऊपर अपन लिख लेते हैं इसका, इसका आदर्श वाक्य क्या है, इसका आदर्श वाक्य है वाड़म्यू तप उच्यते, वाड़म्यू तप उच्यते, उच्यते, ये इसका आदर्श वाक्य है IASE Ajmer का। और इसमें सत्रह जिले हैं। अब आपको वैसे बता दूं मैं कि भरतपुर है, धौलपुर है, सवाई माधोपुर है, कोटा है, बारां है, बूंदी है, झालावाड़, अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, राजस्थान, राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, ये सब इसके अंदर आते हैं। मैं इनको लिख नहीं रहा हूँ, आप वैसे समझ लें कि इसमें कौन-कौन से ज़िले आते हैं। इसके अंदर आता है भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर, कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़, अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, ये ज़िले सब इसके कार्य क्षेत्र के अंदर आते हैं। अब IASE Ajmer द्वारा प्रशिक्षण दिया जाता है, ये किसको प्रशिक्षण देता है इसकी बात अपन यहाँ करेंगे। चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें कि IASE Ajmer, IASE Ajmer, IASE Ajmer जो है ये प्रशिक्षण देता है। अब किस टाइप का प्रशिक्षण और किसको प्रशिक्षण देता है इसको हम यहाँ समझते हैं। ये सबसे पहला, सबसे पहला काम तो ये करें कि ये क्या काम करता है, ये वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण देता है, वरिष्ठ अध्यापकों को। अब ये वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण तो देता है, लेकिन ये कौन से वरिष्ठ अध्यापक हैं, कहाँ के होते हैं वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण, लेकिन केवल अजमेर जिले के, केवल अजमेर जिले के जो होते हैं वरिष्ठ अध्यापक, केवल उन्हीं को प्रशिक्षण देने का ये काम करता है। और अगर आप आगे एक नोट डालकर बात लिखें तो भी ठीक रहेगा आपके लिए। यहाँ पर आपको एक नोट डालकर बात लिखनी है। बात ये लिखना है कि अजमेर और बीकानेर के वरिष्ठ अध्यापकों के अलावा अन्य जिलों के वरिष्ठ अध्यापकों का प्रशिक्षण IASE नहीं करवाती है। यहाँ पर IASE तो किसके द्वारा IAS प्रशिक्षण देता है, किसको, वरिष्ठ अध्यापकों को, कहाँ के, अजमेर के। और IASE Bikaner किसको प्रशिक्षण देता है, वरिष्ठ अध्यापकों को। वरिष्ठ अध्यापक कौन से, बीकानेर के। अच्छा, अजमेर जिले के और बीकानेर जिले के तो प्रशिक्षण IASE अजमेर और बीकानेर देते हैं। तो बाकी पूरे राजस्थान के जो सेकंड ग्रेड के अध्यापक होते हैं, वरिष्ठ अध्यापक होते हैं, उनको प्रशिक्षण कौन देता है? तो उसके लिए अपन को यहाँ ध्यान रखना है, उनको प्रशिक्षण देता है सीटीई। तो यहाँ पर आप ये नोट डालकर एक बात लिखेंगे कि अजमेर व बीकानेर, अजमेर व बीकानेर के बीकानेर के, बीकानेर जिले के, ऐसे लिखें, बीकानेर जिले के वरिष्ठ अध्यापकों के अलावा, वरिष्ठ अध्यापकों के अलावा अलावा अन्य जिलों के, अन्य जिलों के शिक्षकों को शिक्षकों को IASE IASE प्रशिक्षण नहीं देता है। ये बात अपन को याद रखनी है, नहीं देता है। सिर्फ किसको प्रशिक्षण देता है ये? अजमेर और बीकानेर जिले के वरिष्ठ अध्यापकों को, बाकी को IASE प्रशिक्षण नहीं देता है। तो सवाल ये पैदा होता है तो बाकियों को कौन देता है, बाकियों को प्रशिक्षण कौन देता है? बाकी संपूर्ण राजस्थान के संपूर्ण जिले के जो है अध्यापक हैं, सेकंड ग्रेड के अध्यापक, उनको प्रशिक्षण कौन देता है? उनको प्रशिक्षण देता है सीटीई, IASE नहीं देता है। और राजस्थान में दोस्तों सीटीई कितने हैं? राजस्थान में सीटीई 8 हैं। IASE तो दो ही हैं, लेकिन सीईटी राजस्थान में 8 हैं। अजमेर और बीकानेर जिले के वरिष्ठ अध्यापकों को IASE परीक्षण देता है, बाकियों को नहीं देता है। बाकियों को कौन देता है? सीटीई देता है, और राजस्थान में सीटीई 8 है। ठीक है, और इसके अलावा ये वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण देता है, और IASE अजमेर और किसको प्रशिक्षण देता है उसकी बात अपन यहाँ कर रहेंगे। ये एक बात तो ये याद रखनी है कि IASE Ajmer, IASE Ajmer जो है ना, ये वाला, ये किस किस को प्रशिक्षण देता है? एक तो ये देता है वरिष्ठ अध्यापकों को, लेकिन वरिष्ठ अध्यापक कौन से? अजमेर जिले के। और दूसरा पॉइंट इसका ये बीच में तो ये कहानी नोट के रूप में आपको याद रखनी है कि अजमेर और बीकानेर जिले के वरिष्ठ अध्यापकों को अलावा अन्य जिलों के जो शिक्षक हैं उनको प्रशिक्षण सीईटी देता है, सीटीई देता है, जो राजस्थान में 8 हैं। अब IASE अजमेर का एक काम तो ये था कि वरिष्ठ अध्यापकों को प्रशिक्षण देना, दूसरा इसका काम क्या है? दूसरा इसका काम है व्याख्याता या प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य माध्यमिक शिक्षा के जो प्रधानाचार्य हैं वो प्रधानाचार्य माध्यमिक शिक्षा और समस्त कार्यक्षेत्र जो है समस्त जिलों को, जो इसके सत्रह जिले हैं उन समस्त जिलों का इसका कार्यक्षेत्र है। तो ये बात हुई IASE बीका अजमेर के, के संस्थान की। अब हम आगे बात करेंगे कि जो IASE है इसका संगठनात्मक स्वरूप क्या है, इसका संगठनात्मक स्वरूप क्या है और IASE के उद्देश्य क्या है। इन दो बातों को हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं संगठनात्मक स्वरूप। IASE का संगठनात्मक स्वरूप, संगठनात्मक स्वरूप, इसका संगठनात्मक स्वरूप क्या है, IASE का संगठनात्मक स्वरूप क्या है। दोस्तों अगर हम IASE के संगठनात्मक स्वरूप की बात करें तो IAS पर प्रशासनिक नियंत्रण जो होता है वो किसका होता है, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर का। तो इस पर सबसे पहली बात यही है कि प्रशासनिक नियंत्रण किसका है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि इस पर जो प्रशासनिक नियंत्रण है ये प्रशासनिक नियंत्रण किसका है। प्रशासनिक नियंत्रण होता है इसमें निदेशालय किसका, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर, माध्यमिक शिक्षा बीकानेर का, माध्यमिक शिक्षा बीकानेर, निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर पर इसका प्रशासनिक नियंत्रण रहता है। और उसके बाद अकादमिक नियंत्रण किसका रहता है इस पर, अकादमिक नियंत्रण, अकादमिक नियंत्रण जो है इस पर दोस्तों किसका रहता है, अकादमिक नियंत्रण रहता है कॉलेज शिक्षा निदेशालय जयपुर का, कॉलेज शिक्षा निदेशालय, कॉलेज शिक्षा निदेशालय बीकानेर, कॉलेज शिक्षा निदेशालय बीकानेर का इस पर अकादमिक नियंत्रण रहता है। प्रशासनिक नियंत्रण तो रहता है निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर का और अकादमिक नियंत्रण रहता है कॉलेज शिक्षा निदेशालय बीकानेर का। और इसमें शैक्षिक गतिविधियां जो होती हैं, यहाँ शैक्षिक गतिविधियों का संचालन, यहाँ पर शैक्षिक गतिविधियों का, शैक्षिक गतिविधियों का संचालन, शैक्षिक गतिविधियों का जो संचालन है वो किसके द्वारा होता है, NCTE, NCTE या फिर शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय पहले तो मानव संसाधन मंत्रालय था, वर्तमान में शिक्षा मंत्रालय NCTE शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार की गाइडलाइन में शैक्षिक गतिविधियों का संचालन होता है। भारत सरकार की गाइडलाइन गाइडलाइन जो रक्षा मंत्र ये सॉरी शिक्षा मंत्रालय जो गाइडलाइन देता है एनसीटीई जो गाइडलाइन देता है, उसके द्वारा IASE में शैक्षिक गतिविधियों का संचालन किया जाता है। तो यहाँ पर तीन बातें इंपॉर्टेंट आई कि प्रशासनिक नियंत्रण तो होता है निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर का, अकादमिक नियंत्रण होता है इस पर कॉलेज शिक्षा निदेशालय बीकानेर का, शैक्षिक गतिविधियों का संचालन जो है वो किसकी गाइडलाइन में होता है, भारत सरकार की गाइडलाइन, कौन से मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय की गाइडलाइन के अनुसार होता है। और यहाँ पर इसमें आईएएस के संगठनात्मक ढांचे की बात करें तो इसमें एक प्राचार्य होता है, कौन होता है, एक प्राचार्य होता है, एक उप प्राचार्य भी होता है, उप प्राचार्य भी होता है, एक प्रोफेसर भी होता है, प्रोफेसर प्रोफेसर और उसके बाद रीडर भी होता है यहाँ पर, और उसके बाद व्याख्याता भी होते हैं, और यहाँ पर अनुदेशन अधिकारी भी होता है, अनुदेशन अधिकारी। ये IASE के कर्मचारी होते हैं। प्राचार्य होता है, उपप्राचार्य होता है, प्रोफेसर होता है, रीडर होता है, व्याख्याता होता है, अनुदेशन अधिकारी भी होते हैं। ये IASE का एक संगठनात्मक स्वरूप है। उसके बाद आते हैं दोस्तों इसके विभाग, कि इसके विभाग कौन-कौन से हैं, तो उन विभागों की बात अपन यहाँ पर करते हैं। तो यहाँ पर अपन देखते हैं IASE, IASE के विभाग कौन-कौन से इसके विभाग हैं। IASE के विभाग, IASE के विभाग कौन से हैं दोस्तों, तो इसके विभागों को हम दो भागों में बांटते हैं। दो भागों में इसके विभाग हम बांटते हैं। पहला तो है इसके अकादमिक विभाग, अकादमिक विभाग, ठीक है, और इसका दूसरा है प्रशासनिक विभाग। कौन सा विभाग? प्रशासनिक विभाग। अकादमिक विभाग और प्रशासनिक विभाग, दो विभाग हैं IASE के। अब इन दोनों के नाम लिखते हैं पहले। अगर हम अकादमिक विभाग की बात करें तो इसमें दोस्तों सात विभाग हैं। ये अकादमिक विभाग में सात विभाग हैं और इसमें एक ही है, यही है। अब ये सात कौन-कौन से हैं? पहला, पहला है शैक्षिक आधार विभाग। पहला कौन सा विभाग है? शैक्षिक आधार विभाग, शैक्षिक आधार विभाग। और दूसरा विभाग कौन सा है? दूसरा है प्राथमिक शिक्षा विभाग, प्राथमिक शिक्षा विभाग, ये है इसका दूसरा विभाग। और इसका तीसरा विभाग कौन सा है? तीसरा है सेवारत शिक्षा, सेवारत शिक्षा एवं प्रसार एवं प्रसार सेवा विभाग सेवा विभाग, ठीक है। और इसका चौथा कौन सा है? चौथा है शैक्षिक प्रौद्योगिकी विभाग, शैक्षिक प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी विभाग, ये इसका चौथा विभाग है। पांचवा विभाग कौन सा है? पांचवा है योजना विभाग, योजना विभाग। और छठा विभाग कौन सा है इसका? छठा है शोध विभाग, शोध विभाग। और सातवां विभाग कौन सा है इसका? विशिष्ट शिक्षा विभाग। इसको अपन ऐसे लिखें, विशिष्ट शिक्षा विभाग। विशिष्ट शिक्षा विभाग, ये विभाग सात विभाग हैं, अकादमिक विभाग कहलाते हैं और प्रशासनिक विभाग इसका एक है। अब ये जो विभाग हैं सात, इनमें से किस विभाग का क्या काम है ये जानेंगे अपने इसमें। यहाँ पर अब हम इन्हीं सभी विभागों के क्या कार्य हैं, किस विभाग का क्या कार्य है वो देखते हैं। तो ये सात विभाग हैं, इन सात विभागों के क्या कार्य हैं वो देखें। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यहाँ पर हम इसको इधर, सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर शैक्षिक विभाग की। सबसे पहला विभाग, सबसे पहला विभाग कौन सा है हमारा? सबसे पहला है शैक्षिक आधार विभाग, शैक्षिक आधार विभाग। शैक्षिक आधार विभाग जो है इसका काम क्या है? इसका काम है सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षणों का संचालन करना, ठीक है। सेवा पूर्व, सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण, शिक्षक प्रशिक्षण, एक तो ये काम है इसका। और दूसरा है प्रतिदिन की शैक्षिक गतिविधियों का संचालन, प्रतिदिन की शैक्षिक गतिविधियों का संचालन, शैक्षिक गतिविधियों का संचालन, ये काम भी इसी के द्वारा किया जाता है। फिर आता है नंबर टू, प्राथमिक शिक्षा विभाग। कौन सा? प्राथमिक शिक्षा विभाग, ये है दूसरा। प्राथमिक शिक्षा विभाग, इसका क्या काम होता है? इसका काम होता है डाइट के शिक्षक प्रशिक्षणों को प्रशिक्षण, डाइट के जो इसका काम होता है डाइट के शिक्षक प्रशिक्षक जो हैं, शिक्षक प्रशिक्षक मतलब शिक्षकों को प्रशिक्षण देने वाले, उनको भी परीक्षण देना, डाइट के शिक्षक प्रशिक्षकों को प्रशिक्षण देना, यानी कि जो शिक्षकों को प्रशिक्षण देते हैं, शिक्षक प्रशिक्षक, उनको प्रशिक्षण देने का काम जो है इसके प्राथमिक शिक्षा विभाग का होता है। और उसके अलावा तीसरा पॉइंट की बात करें तो यह प्राथमिक शिक्षा में इसका, सॉरी यहाँ पर तीस, इसका दूसरा पॉइंट है, प्राथमिक शिक्षा में, प्राथमिक शिक्षा में अनुसंधान कार्य, अनुसंधान कार्य जो है ये भी इसी विभाग का होता है। और इसके अलावा प्रयोग, परियोजनाएं, शिक्षक संदर्शिका, प्राथमिक शिक्षक संदर्शिका, ये काम भी इसका है। और तीसरा इसका काम है प्रारंभिक शिक्षा का सार्वजनिकरण करना, सार्वजनिकरण करना, ठीक है, ये काम भी इसी विभाग का है। उसके बाद आता है दोस्तों तीसरा विभाग। पहला विभाग कौन सा था? शैक्षिक आधार विभाग। दूसरा विभाग कौन सा है? प्राथमिक शिक्षा विभाग। जो शैक्षिक आधार विभाग है इसके ये दो काम हैं, और ये जो प्राथमिक शिक्षा विभाग है इसके ये दो काम, दो तीन काम हैं। अब आता है हमारा कौन सा विभाग? तीसरा विभाग। अब ये तीसरा विभाग कौन सा है, ये क्या कहता है और इसका काम क्या है? तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तीसरे विभाग की, और तीसरा विभाग है सेवारत शिक्षा एवं प्रसार सेवा विभाग। क्या बोलते हैं इसको? सेवारत, सेवारत शिक्षा, शिक्षा एवं प्रसार सेवा विभाग, प्रसार सेवा विभाग, ये विभाग है। अब इस विभाग का क्या काम है? इस विभाग का काम है, यह विभाग सभी विभागों में समन्वय स्थापित करता है। सभी विभागों में, सभी विभागों में जो सात विभाग है ना, सभी विभागों में समन्वय, समन्वय स्थापित करने का काम ये करता है। और दूसरा, यह विभाग सेवारत शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण, सेवारत शिक्षकों के लिए, सेवारत शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण, सेवारत शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण हेतु हेतु नवीन क्षेत्रों की खोज करता है। नवीन क्षेत्रों की खोज करना काम इसी का है, इसी विभाग का है, ठीक है। इसके अलावा ये अगला काम क्या है? प्रशिक्षणों में, प्रशिक्षणों में उपस्थिति सुनिश्चित करना, उपस्थिति सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करना तथा प्रशिक्षणों का रिकॉर्ड रखना। इसका ये काम भी है, जितने भी प्रशिक्षण होते हैं उनका रिकॉर्ड रखना, प्रशिक्षणों का रिकॉर्ड रखना रिकॉर्ड रखना, ये काम भी इसी विभाग का है। फिर हमारा आता है इसका चौथा विभाग। चौथा विभाग है शैक्षिक प्रौद्योगिकी विभाग। कौन सा विभाग? शैक्षिक प्रौद्योगिकी विभाग, प्रौद्योगिकी विभाग, शैक्षिक प्रौद्योगिकी विभाग। इसका काम क्या है? कम लागत पर अच्छी शिक्षक सहायक सामग्री बनाना। इसका है कम लागत पर, कम लागत पर अच्छी शिक्षक शिक्षण सहायक सामग्री, शिक्षण सहायक सामग्री बनाना, ये इसका काम होता है। और इसके अलावा कंप्यूटर प्रशिक्षकों, कंप्यूटर शिक्षक जो है उनको प्रशिक्षण देना, कंप्यूटर शिक्षकों को प्रशिक्षण देना, ये काम भी इसी का है। प्रशिक्षण देना इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखना कि शैक्षिक प्रौद्योगिकी विभाग जो है ये कंप्यूटर शिक्षकों को प्रशिक्षण देने का काम भी यही डिपार्टमेंट करता है। दोस्तों चार विभाग हो गए, टोटल सात हैं, पांचवें, छठे और सातवें की बात और कर लेते हैं अपन। यहाँ पर बात कर रहे हैं अब हम पांचवें विभाग की। पांचवां विभाग है योजना विभाग। कौन सा विभाग है ये? योजना विभाग। अब ये योजना विभाग जो है इसका काम क्या है? ये विभिन्न शिक्षा संस्थानों को शैक्षणिक नियोजन के संदर्भ में नीतिगत राय देता है। क्या देता है? नीतिगत राय। नीतिगत राय देना, नीतिगत राय देना इसका काम है। और किसको? विभिन्न शिक्षा संस्थानों को, विभिन्न शिक्षा संस्थानों को, विभिन्न शिक्षा संस्थानों को नीतिगत राय देना इसका काम है। और छठा विभाग कौन सा है? छठा विभाग है शोध विभाग। कौन सा विभाग? शोध विभाग। अब इस शोध विभाग का क्या काम है? शोध विभाग जो है माध्यमिक विद्यालयों के संस्था प्रधानों हेतु शिविर आयोजन करता है। माध्यमिक विद्यालयों, माध्यमिक विद्यालय के संस्था प्रधानों, संस्था प्रधानों हेतु शिविर का आयोजन, शिविर का आयोजन, शिविर का आयोजन करना इसका काम है। शैक्षिक समस्या कारक व उपायों पर चर्चा करना, शैक्षिक समस्याओं, शैक्षिक समस्याओं के कारक और उपायों पर, उपायों पर चर्चा करना, चर्चा करना भी इसी का काम है। और इसके अलावा क्रियात्मक अनुसंधान, क्या? क्रियात्मक अनुसंधान, क्रियात्मक अनुसंधान अपने रीट में पढ़ते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान शिविर का आयोजन, का आयोजन, शोध कार्य करवाना आदि। इस क्रियात्मक अनुसंधान शिविर का आयोजन कराना भी इसी का काम है। सातवां पॉइंट है विशिष्ट शिक्षा विभाग। इसको हम बोलेंगे विशिष्ट शिक्षा विभाग। विशिष्ट शिक्षा विभाग जो है इसका काम क्या होता है? विशिष्ट शिक्षा विभाग है व्यावसायिक शिक्षा देना। इसका काम है व्यावसायिक शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, पर्यावरण शिक्षा, पर्यावरण शिक्षा और जनसंख्या शिक्षा, जनसंख्या शिक्षा और मूल्य शिक्षा, मूल्यों की शिक्षा, मूल्यों की शिक्षा और मूल्यांकन प्रणालियों की शिक्षा, मूल्यांकन प्रणालियों, प्रणालियों की शिक्षा। ये सारा काम किसका होता है? ये सारा काम होता है विशिष्ट शिक्षा विभाग का। और दोस्तों अंत में हम बात करेंगे अब IASE के उद्देश्य क्या है। यहाँ पर लास्ट पॉइंट पर आ गए हैं, वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, तो यहाँ पर अब अपन पढ़ेंगे IASE के उद्देश्य क्या है। IASE के उद्देश्य बस अपन लास्ट में पहुँच चुके हैं, इसके बाद ये हमारा टॉपिक कंप्लीट होगा। IASE के उद्देश्य क्या है? सबसे पहला, सबसे पहला है माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता लाना। सबसे पहला काम क्या है? माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता लाना, गुणवत्ता लाना सबसे पहला काम तो ये है। और दूसरा काम क्या है इसका? बीएड व एमएड शिक्षा कार्यक्रमों, कार्यक्रमों में गुण, गुणवत्ता लाना। बीएड और एमएड कार्यक्रमों में, शिक्षा कार्यक्रमों में, शिक्षा कार्यक्रमों में गुणवत्ता लाना, गुणवत्ता लाना, ये काम है इसका, ये इसका उद्देश्य है। और तीसरा उद्देश्य है नेतृत्व व नेतृत्व व प्रशासनिक प्रशासनिक क्षमता का क्षमता का विकास करना। ठीक है, चौथा पॉइंट है इसका शैक्षिक नवाचार लाना, शैक्षिक नवाचार लाना, ये भी इसी का काम है। और पांचवा इसका है महत्वपूर्ण शोध कार्य करना, महत्वपूर्ण शोध कार्य करना, शोध कार्य करना, ये भी दोस्तों इसी का काम है। तो ये था आपका पूरा IASE टॉपिक, जहां पर हमने IASE के बारे में संपूर्ण जानकारी हासिल की है। ये हमारे स्कूल लेक्चरर एग्ज़ाम के लिए या फर्स्ट ग्रेड एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो पूरा एजुकेशन मैनेजमेंट, जो पूरा शैक्षिक प्रबंधन वाला पार्ट है, जो 30 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, इस पूरे 30 नंबर के टॉपिक को हम यहाँ पर करेंगे। तो आप जुड़े रहिए, सारे वीडियो टाइम पर देखते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि समय पर आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। नमस्कार।